हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Amroha classes में। दोस्तों जैसे कि आपको पता है, Master Reasoning बुक का पूरा सॉल्यूशन कर रहे हैं। दोस्तों हमारा चैप्टर चला है सीरीज, ठीक है, जिसमें क्वेश्चन नंबर 25 तक हम कंप्लीट कर चुके थे। आज क्वेश्चन नंबर 26 से शुरू करेंगे। तो दोस्तों अगर इससे पहले की वीडियो आप नहीं देखी है तो प्ले लिस्ट में आपको सभी चैप्टर के वीडियो मिल जाएंगी, वहाँ पर जाकर आप सभी चैप्टर क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 26। तो दोस्तों बहुत आसान क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन को हम बहुत आसानी से सोल्व कर सकते हैं। मैंने बताया दोस्तों एक क्वेश्चन के दो से तीन तरीके भी होते हैं और हम आसानी से सोल्व कर लेते हैं। तो दोस्तों पहले मैं आपको आपका बेसिक क्लियर करता चल रहा हूँ कि क्वेश्चन को किस तरीके से आपको सोचना है। जब हम एक तरीके से अच्छे से पढ़ लेंगे तो जब मैं आपकी प्रैक्टिस कराऊंगा तो आपको इतने शॉर्ट तरीके बताऊंगा कि आप डायरेक्टली क्वेश्चन को देखते ही बता सकते हो कि सर इस तरीके से भी क्वेश्चन सॉल्व हो सकता था। तो इसलिए मैं आपको अभी ज़्यादा कंफ्यूज करना नहीं चाहता जिससे आप ज़्यादा कंफ्यूज रहें। दोस्तों अभी मैं बेसिक ही बता रहा हूँ आपको कि इस तरीके से हर क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। फिर मैं आपको शॉर्टकट बताऊंगा बहुत अच्छे तरीके से, बस आप पढ़ते रहना दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 26 से। क्वेश्चन नंबर 26 का शायद आपका आंसर आ भी गया होगा दोस्तों, बहुत आसान क्वेश्चन था, ठीक है। क्या था इसमें, एक तो देखो आपका माइंड कैसे काम करता है ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। कुछ जो स्टूडेंट होंगे, जैसे मैं क्वेश्चन लिख देता हूँ, ठीक है, यहाँ मुझे बताना है क्या आएगा। कुछ स्टूडेंट जो ज़्यादा एक्सपर्ट होंगे वो क्या करेंगे, जो ज़्यादा प्रैक्टिस कर लिए होंगे तो वो कहेंगे सर ये दोनों आपस में विपरीत हैं, सर ये दोनों आपस में विपरीत हैं। दोस्तों पहली क्लास नहीं देखी है तो सभी क्लास देखिए, ठीक है, क्योंकि मैं जो बातें पहले बता देता हूँ वो शायद अब ना बता पाऊँ, इसलिए पहली क्लास देखना बहुत ज़रूरी है। सब मैंने बता रखा है किसका विपरीत कौन सा होता है दोस्तों, ठीक है, और सब चीज़ मैंने पहले क्लियर कर रखी है। तो जेड का विपरीत ए होता है, तो पहले दो अक्षर आपस में विपरीत, फिर अगले दो अक्षर आपस में विपरीत। तो दोस्तों ये सीरीज चल रही है, मतलब दो अक्षर विपरीत, फिर दो अक्षर विपरीत, फिर आगे भी तो दो अक्षर विपरीत होंगे या नहीं। तो पी का विपरीत क्या होगा बता सकते हो? पी का विपरीत क्या होगा? आप कहो सर पी का विपरीत होगा के। क्या ऑप्शन में है के? आप कहो सर ऑप्शन में है के, तो ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। क्लियर है या नहीं मुझको ये बता दो। दो दो अक्षर विपरीत आ रहे थे, दो का जोड़ा विपरीत, फिर दो का जोड़ा विपरीत, फिर दो का जोड़ा आपस में विपरीत दोस्तों, ठीक है। क्लियर हुआ या नहीं? और जो स्टूडेंट बिल्कुल नई तैयारी करते हैं, शुरुआत करते हैं, उनको इतना पता नहीं होता, तो उनको एक ही चीज़ सिखाई जाती है, जैसे मैं जो मैं आपको सिखा रहा हूँ, जैसे Z A U F पी। दोस्तों वो क्या करते हैं, इनमें अंतर देखते हैं पहले तो कि सर यहाँ से यहाँ को गए तो कितने का अंतर, यहाँ से यहाँ को गए, क्या कुछ सीरीज बन रही है क्या? अगर सीरीज बन रही है तब तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, ठीक है, आसानी से आंसर आ जाएगा। पर कभी-कभी और कुछ लॉजिक लगा होता है, ये लॉजिक आपको जब भी पता चलेगा पूरा चैप्टर क्लियर कर लेंगे अच्छे तरीके से, ठीक है। सभी क्वेश्चन आपके सामने आएंगे और जब भी आपको पता चलेगा। तो दोस्तों इसमें और क्या लॉजिक लगा सकते थे, ये क्वेश्चन था। तो दोस्तों मैं मानता हूँ जो पहली कितनी क्लास करा चुका हूँ मैं, शायद दो क्लास करा चुका हूँ। अगर वो दोनों क्लासें देखी हैं तो वो आसानी से बता सकते हैं डबल सीरीज क्या होती है, ठीक है, डबल सीरीज कैसे बनती है। तो दोस्तों यहाँ आप देखोगे तो आप कहोगे सर जेड से यू, क्योंकि जेड से ए जाने पर तो कोई रिलेशन नहीं बन रहा था, ठीक है। विपरीत वाला तो आपने समझ लिया किस तरीके से कर सकते थे, डायरेक्टली आंसर आ जाता। दोस्तों आप कहोगे सर डबल सीरीज बन सकती थी क्या? आपने कहा सर जेड से यू गए हम तो कितना करा हमने, माइनस करेंगे प्लस, तो आप कहोगे सर माइनस करेंगे कितना, आप कहोगे सर माइनस पाँच करेंगे, क्योंकि जेड छब्बीस पे आता है, यू आता है इक्कीस पे। फिर यू से जाएंगे पी, कितना माइनस करा, आप कहोगे सर फिर माइनस करा है पाँच, ठीक है। तो दोस्तों फिर हमने यहाँ से देखा ए से कहाँ गए, एफ, ए से एफ गए तो प्लस करा माइनस करा, आप कहोगे सर प्लस करा कितना पाँच। तो अब एफ से जाएंगे कहाँ, एक अक्षर छोड़ के चल रहे हैं ना, तो एफ से यहाँ आएंगे तो प्लस कितना करेंगे, क्योंकि ऊपर प्लस कर रहे हैं नीचे वाले में माइनस कर रहे हैं, नीचे वाली सीरीज जो चला रहे हैं हम उसमें क्या कर रहे हैं दोस्तों माइनस, ऊपर वाली सीरीज जो चला रहे हैं उसमें प्लस कर रहे हैं। दोस्तों हमने यहाँ प्लस पाँच करेंगे, कितना कर दिया, एफ में प्लस पाँच करा तो कितना हो जाएगा, एफ कितने पर आता है छः पे, छः में पाँच जोड़ा कितना जाएगा ग्यारह, ग्यारह पे क्या आता है हमारा के। दोस्तों तो आप के इस तरीके से भी आंसर निकाल सकते थे, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे उतना ज़्यादा आपका माइंड क्लियर होगा और उतने ज़्यादा आपको तरीके पता चलेंगे। तो दोस्तों क्लियर हो गया सभी स्टूडेंट का ये क्वेश्चन। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन। दोस्तों जैसे ये क्वेश्चन है, क्वेश्चन आपके सामने है R O L I F. फिर दोस्तों मुझे आगे बताना है क्या आएगा। दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले इनका क्या देखना होता है, इनमें क्या कुछ लॉजिक लग रहा है, क्या एक सीरीज टाइप का अंतर बन रहा है क्या, क्योंकि मैंने देखा आर से ओ, मतलब आर कितने पे आता है, आर कितने पे आता है बता सकते हो आप कहोगे सर अठारह पे, ओ कितने पे आता है आप कहोगे सर पंद्रह पे, कितना आप कहोगे सर माइनस तीन हुआ है।
फिर आगे आप कहोगे सर माइनस तीन हुआ है, फिर आगे आप कहोगे सर माइनस तीन हुआ है, आगे आप कहोगे सर माइनस तीन हुआ है। तो आप बहुत इजी क्वेश्चन हो जाता है इस टाइप का। आपको सर ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है दोस्तों, तो बहुत आसान क्वेश्चन भी आ जाते हैं, ठीक है। तो आपको पता है प्रत्येक में से माइनस तीन हो रहा है दोस्तों, हम यहाँ भी माइनस तीन करेंगे तो एफ कितने नंबर पर आता है, सिक्स पे, सिक्स में से माइनस तीन करेंगे कितना बचेगा, तीन, तीन पे क्या आता है दोस्तों, सी, क्या आता है, सी। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत किसी स्टूडेंट को, कोई दिक्कत तो नहीं हुई ना दोस्तों। मैं थोड़ा तेज़ चलूँगा, ठीक है, क्योंकि काफ़ी लंबा चैप्टर है, अस्सी क्वेश्चन है इसमें। दोस्तों हम कोशिश करेंगे आज पचास क्वेश्चन कंप्लीट कर लें, अगर ठीक ठाक रहा सब तो पचास क्वेश्चन तक कंप्लीट कर लेंगे दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन, सभी क्वेश्चन पूछे हुए हैं, ऐसा नहीं है कि कोई क्वेश्चन पूछा हुआ नहीं है दोस्तों, कहीं ना कहीं सभी क्वेश्चन पूछे हुए हैं, प्रीवियस आए हुए क्वेश्चन है। दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट रहेगी, अगर वीडियो अच्छा लगता है, वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दिया करो और दोस्तों के साथ शेयर कर दिया करो, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट दोस्तों ये भी सी जी एल में पूछे हुए क्वेश्चन है, सी जी एल दो हज़ार तेरह में, ठीक है। दोस्तों पहली दो क्लासों में मैं आपको अच्छे से बता चुका हूँ क्या करना होता है क्वेश्चन में, तो इसलिए शुरू से देखोगे आपको तो मैं थोड़ी स्पीड अगर पकड़ भी लूँगा तो आप कैच कर जाओगे सारी बातें, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन है एक्स क्यू के एफ और आगे मुझे बताना है क्या आएगा। दोस्तों आपसे मैंने कहा था पहले सीरीज को पढ़ लो, पहले क्या कर लो, सीरीज को पढ़ लो। आपने सीरीज पढ़ी, आपके माइंड में एकदम क्लियर हो गया कि सिंगल सीरीज बनेगी या डबल सीरीज बनेगी या सीरीज किस टाइप की है, ये क्या लगातार घट रहे हैं इसमें या लगातार बढ़ रहे हैं, ये आपको क्लियर हो जाएगा दोस्तों सीरीज पढ़ते ही, ठीक है। इसलिए सीरीज पढ़ी आपने, फिर आपने देखा सर एक्स आता है कितने पे, चौबीस पर, और क्यू कितने पर आता है, कितने पर आता है, सत्रह पर। तो क्या हो रहा है यहाँ पर आपका सर माइनस के कितना हुआ, माइनस सात हुआ है, कितना हुआ है, माइनस सात। दोस्तों यहाँ कितना हुआ, माइनस सात। फिर आप यहाँ कहोगे सर क्यू आता है कितने पे, कितने पे आता है, सत्रह पे, और के कितने पे आता है, ग्यारह पे। सत्रह माइनस ग्यारह मतलब माइनस छः हुआ है। मैं कहूँगा आगे, आप कहोगे सर आगे माइनस पाँच हुआ है। दोस्तों जब आप इस तरीके से करोगे तो आपके माइंड में क्लियर हो जाएगा सर माइनस के सात हुआ पहले, फिर माइनस छः हुआ सर, फिर माइनस पाँच हुआ, तो कोई भी बच्चा बता देगा यार माइनस के चार होगा, ठीक है, बता देगा या नहीं बता देगा आपको सर बिल्कुल सिंपल है, कोई भी बता देगा। दोस्तों जब हम माइनस के चार यहाँ पर करेंगे, एफ में से करेंगे माइनस चार, एफ कितने पर आता है सिक्स पर, सिक्स में से माइनस चार करेंगे कितना बचेगा टू, टू पे क्या होता है हमारा, क्या होता है दोस्तों, बी होता है, ठीक है। तो बी ही हमारा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन।
दोस्तों ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है और ये भी पूछा हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं है। हम करने की कोशिश करते हैं इस क्वेश्चन को। एक्स टी, और यहाँ आपके हमें बताना, आपके इसने बीच में बोलिए, बीच में क्या आएगा, कोई दिक्कत नहीं है, कहीं भी बोलिए हमसे, जब हमको तरीका पता है तो हम बता सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों ये था, ये हमें बताना है यहाँ पर जो खाली स्थान है यहाँ पर कौन सा अक्षर आएगा। दोस्तों मैंने क्या कहा है, पहले सीरीज को समझ लो, अपने माइंड में क्लियर कर लो इसमें हो क्या रहा है। तो दोस्तों जैसे आपने सीरीज देखी आपको डायरेक्टली पता चल गया, आपको क्या डायरेक्ट पता चल गया कि सर यहाँ से ये चौबीस पर ये बीस पर माइनस के कितना हुआ, माइनस चार। आपने कहा सर आगे कैसे पता करें, मैं कहूँगा आगे तीन अक्षर इसीलिए दिए हैं। आपने कहा सर यहाँ भी माइनस चार हो रहा है, सर यहाँ भी माइनस चार हो रहा है, तो आपके दिमाग में एक आइडिया बन जाएगा सर प्रत्येक अक्षर में इसी तरीके से हो रहा होगा माइनस के चार। तो आप आसानी से बता सकते हो अब यहाँ पर क्या आएगा, क्योंकि यहाँ भी माइनस चार होकर आया होगा या नहीं, जो भी अक्षर आया होगा आपका वो सर बिल्कुल ठीक है। दोस्तों यहाँ भी माइनस चार होकर जब आया होगा तो टी कितने पता, कितने पता बीस पर, बीस में से चार माइनस किया होगा कितना आएगा सोलह। सोलह पे क्या होता हमारा, क्या होता दोस्तों, क्या होता बताओ ना, सोलह पे आता है पी, ठीक है, क्या आता है पी। तो दोस्तों पी तो ऑप्शन में है नहीं, तो इसलिए ऑप्शन नंबर ई दिया है, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों ऑप्शन नंबर ई हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि हमारा आंसर क्या होता दोस्तों, हमारा आंसर होगा पी। कोई दिक्कत किसी स्टूडेंट को बताओ, कोई दिक्कत तो नहीं है ना, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए दोस्तों। दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीस देखेंगे, काफ़ी इजी क्वेश्चन है, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन में फंस भी सकते हो यार आप, वैसे प्रैक्टिस करोगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि यहाँ पर क्या दिया है, A D H M S X B, फिर मुझे बताना दोस्तों आगे क्या आएगा। मैंने आपसे एक ही बात कही है कि पहले क्वेश्चन को पढ़ लो और फिर आपको पता ही क्या करना है, क्योंकि आप मैं नहीं बताऊंगा तब भी आप एक ही बात करोगे सर पहले इनका देख लो जोड़ना घटाना हो क्या रहा है इसमें। तो मैंने कहा पहले आप ये बताओ, ए पहले नंबर पर था, डी चौथे नंबर पर कितना ऐड हुआ, आप कहोगे सर तीन ऐड हुआ है। मैं कहूँगा फिर कितना ऐड हुआ, आप कहोगे सर डी चौथे नंबर पर एच आठ नंबर पर कितना ऐड हुआ है, चार ऐड हुआ है। फिर आगे आप कहोगे सर पाँच ऐड हुआ है। फिर आगे आगे बताओ, आप कहोगे सर कितना ऐड हुआ है आगे, क्योंकि एम से कितना हुआ है, एस हुआ तो कितना ऐड हुआ है, आप कहोगे सर छः ऐड हुआ है। अब मैं कहूँगा आगे बताओ एस से एक्स हुआ है कितना ऐड हुआ है, आप कहोगे सर सात ऐड होना चाहिए था पर सात तो ऐड हुआ ही नहीं है आगे, क्योंकि एस उन्नीस पर आता है और एक्स कितने पर आता है चौबीस पर, तो कितना ऐड होगा, आप कहोगे सर पाँच ऐड हुआ है।
क्योंकि अगर आगे इसी तरीके से ऐड होता चले जाता, पहले तीन फिर चार फिर पाँच फिर छः फिर सात ऐड होता फिर आठ ऐड होता, तो हम डायरेक्ट बताए थे फिर नौ ऐड होकर हमारा आंसर आ जाएगा। पर दोस्तों इसने फिर सीरीज चेंज कर दी, क्योंकि इसने यहाँ तक तो लगातार जोड़े, पहले तीन फिर चार ऐड हुआ फिर पाँच ऐड हुआ फिर छः ऐड हुआ, फिर क्या करा इसने, फिर पाँच ऐड करा, फिर आगे कितना ऐड करा है, क्योंकि एक्स कितने पाता है चौबीस पर, चौबीस में चार जोड़ेंगे जब भी तो बी आएगा, क्योंकि छब्बीस तक लास्ट हो जाता है, छब्बीस तक लास्ट हो जाता है ना पूरे छब्बीस अक्षर दोस्तों, ठीक है। फिर उसके बाद ए बी सी से शुरू कर देते हैं हम, ठीक है। तो जैसे चौबीस में मैंने एक्स चौबीस पर आता है, चौबीस में दो जोड़ा छब्बीस, तो वो तो कंप्लीट हो गए, जोड़ना कितना मुझे चार, तो दोस्तों दो और जोड़ा तो कितना आ गया बी। तो दोस्तों आप यहाँ से समझ जाओगे सर यहाँ छः तक तो चले थे हम, ठीक, फिर उसके बाद हम पाँच फिर चार जोड़ा लगा, उसके बाद घटते क्रम में चलने लगे, उसके बाद क्या होने लगे, घटते क्रम में चलने लगे। मन कि चलो ठीक है, जैसा क्वेश्चन कहता हम वैसे ही करेंगे। अब यहाँ से हमने देखा पहले पाँच जोड़ा फिर चार जोड़ा, आगे कितना जोड़ना चाहिए इसके अकॉर्डिंग आपको सिर्फ तीन जोड़ना चाहिए, क्योंकि हम नीचे की तरफ को जा रहे हैं हम, तो बिल्कुल ठीक है। जब बी में तीन जोड़ा तो कितना आएगा दोस्तों, बी दूसरे नंबर पर आता, तीन जोड़ेंगे कितना हो जाएगा पाँच, पाँचवें पे क्या आता है हमारा, बता सकते हो पाँचवें पे क्या आता है आपको sir E, option number A हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत तो नहीं आई ना किसी स्टूडेंट को दोस्तों, एक बार और करना अच्छे तरीके से, वीडियो दोबारा देख लेना चाहें क्लियर आ जाएगा दोस्तों, ठीक है। बहुत आसान क्वेश्चन है। अगले दोस्तों क्वेश्चन नंबर इकतीस देखेंगे, बहुत आसान क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत अच्छे तरीके से हम इसको कर लेंगे, पर प्रैक्टिस होगी जब भी कर पाएंगे, वरना ऐसे क्वेश्चन में आप फंस भी सकते हो। इसीलिए मैं आपसे कहता हूँ वीडियो पूरा देखा करो, ठीक है, और सभी क्वेश्चन जितने कराया करो, जितनी क्लास सभी देखा करो। मैं कोशिश करता हूँ एग्जाम में आपका एक भी क्वेश्चन ना बचे, ठीक है, हर टाइप का क्वेश्चन मैं उसमें करा देता हूँ आपको। तो दोस्तों ये देखेंगे इसमें क्या कह रखा है। सबसे पहले हम क्वेश्चन को लिख लेते हैं, क्योंकि दोस्तों बार बार लिखना पड़ता है, बोर्ड अपने पास है नहीं अभी, क्योंकि आप लोग नहीं चाहते कि मेरे पास बोर्ड हो, क्योंकि आप लाइक नहीं करते हो बिल्कुल, वीडियो को कहीं शेयर नहीं करते दोस्तों, ठीक है। तो चलो समझते हैं दोस्तों। सबसे पहले दिमाग में आपके एक ही बात आती है जो मैंने आपको बताई, सबसे पहले क्वेश्चन पढ़ना है। तो आपके दिमाग में एक बात आएगी, सर कुछ जुड़ रहा है इसमें या घट रहा है, पहले आप देखोगे तो आप कहोगे सर के के फिर ए, मतलब फिर एम फिर ए फिर एल फिर एम। तो आप देखोगे सर कुछ आप करके भी देखोगे तो आपके कुछ समझ में नहीं आएगा सर हो क्या रहा है इसमें। आप कहोगे सर डबल सीरीज, मैं कहूँगा डबल सीरीज बना के देख सकते हो, नहीं बनेगी, क्योंकि आप यहाँ से के से एम जाओगे आपको लगेगा सर ये आसपास है, हो सकता है डबल सीरीज बन जाए। मैं कहूँगा के कितने पाता है आपका सर ग्यारह पे, एम कितने पाता है आपका सर तेरह पे, कितना ऐड हुआ आपका सर दो। फिर मैं कहूँगा एम से एल जाएंगे कितना आपका सर अब एल आता बारह पर, एम आता तेरह पर, माइनस वन हुआ। तो दोस्तों डबल सीरीज भी नहीं बन रही, पहले प्लस दो कर दिया फिर माइनस के बंद कर दिया, तो सर मज़ा नहीं आया। तो क्या तरीका इसमें लग सकता है दोस्तों, वो मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। पहले हम क्वेश्चन एक बार और लिख लेते हैं के ए, क्योंकि मिटाने की व्यवस्था होती नहीं, पूरा क्वेश्चन ही कट करना पड़ता है। दोस्तों मुझे यहाँ पर बताना है, ठीक है। आपने क्या करा, आपने क्या करा, जब आप प्रैक्टिस किए होगे अच्छे तरीके से तो आपके दिमाग में एक बात आएगी, सर जैसे मैंने आपको पहली क्लास में बताया था कि यहाँ से सर सीरीज हो सकता है, यहाँ से सीरीज अगर हम बांटते इनको दो भागों में तो ऐसे तो हम बना सकते हैं एल एम, कितना ऐड हुआ, एल से एम हुआ आपको सर एक ऐड हुआ है। फिर मैं इधर की तरफ से ए से जा सकता हूँ सी पर, कितना ऐड हुआ है आपको सर अब दो ऐड हुआ है। फिर मैं एम से जा सकता हूँ पी पर, कितना ऐड हुआ है आपको सर प्लस तीन ऐड हुआ है। इसी तरीके दोस्तों फिर कितना ऐड हुआ है, प्लस चार ऐड हुआ है, ठीक है। आप देख सकते हो ए से ही हुआ प्लस चार। तो अब के से जो जाऊंगा मैं यहाँ पर दोस्तों, के से यहाँ पर जाऊंगा प्लस दो प्लस तीन प्लस चार, अब क्या होगा प्लस पाँच ऐड होगा या नहीं आपको सर बिल्कुल ठीक है। तो जब के में मैं पाँच ऐड करूंगा, के कितने पाता है ग्यारह पर, पाँच ऐड करूंगा सोलह, सोलह पे क्या था हमारा पी, तो ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है ना किसी स्टूडेंट को भी दोस्तों, होनी नहीं चाहिए दोस्तों, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बत्तीस पर। प्रैक्टिस कर लेना यार अच्छे से, इनसे बाहर कोई भी क्वेश्चन पूछा नहीं जाता। आप अगर किसी का कोर्स भी खरीदोगे ना, अगर आप किसी का कोर्स भी खरीदोगे तो एक गारंटी देता हूँ उसमें भी वो आपको लिमिटेड क्वेश्चन ही करा पाएंगे और हो सकता है इस तरह से समझा भी ना पाएँ दोस्तों, ठीक है। तो मैं तो दोस्तों बस आपसे एक लाइक मांगता हूँ अपने, मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिल जाता है, अच्छा सा लगता है कि तुम सही पढ़ा रहे हो, ठीक है। तो इसमें बस एक लाइक की रिक्वेस्ट रहती है आपसे। दोस्तों क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखेंगे। अब देखो इस टाइप का क्वेश्चन भी आ सकता है, अब क्वेश्चन इस टाइप का भी आ सकता है, ठीक है। तो हमको सभी टाइप क्लियर करने हैं दोस्तों। एसएससी सीपीओ 2013 में पूछे हुए क्वेश्चन है। तो क्या करेंगे ऐसे क्वेश्चन में, क्वेश्चन दिया बाई डब्लू यू एस, यहाँ हमको बताना है एम के। ये क्वेश्चन थोड़ा बाद में आता तो और अच्छा रहता, क्योंकि जब तक मैं आपको सब क्लियर कर चुका होता, तो ये पहले ही आ गया। चलो पहले कर लेते हैं, ठीक है।
दोस्तों जब भी आपको ऐसा मिले, अभी ये दो अक्षर हैं, इनके साथ तीन अक्षर भी आएंगे, चार अक्षर भी हो सकते थे ये, फिर ये भी चार अक्षर हो सकते थे, इस तरीके से भी दोस्तों हो सकते थे। तो आपको कोई टेंशन नहीं लेनी। आपको ऐसे क्वेश्चन में क्या करना है, आपको जो भी ये इतने इसमें पहली वाली में तीन अक्षर दिए हों, चार दिए हों, पाँच दिए हों, कितने भी दिए हों, दूसरी वाली में चार दिए हों, पाँच दिए हों, कुछ भी दिए हों दोस्तों, ठीक है। आपको क्या करना है, इसका पहला अक्षर और इसका पहला अक्षर, ठीक है, दूसरे वाले का पहला अक्षर और इसका पहला अक्षर, फिर ठीक है, फिर अगले वाले का पहला अक्षर, उसमें संबंध देखना है दोस्तों। सबसे पहला आपको यही काम करना है, क्योंकि 80% क्वेश्चन में यही काम करता है दोस्तों। जैसे क्या करेंगे, ये क्वेश्चन था हमारा बाई डब्ल्यू यू एस, फिर हमें बताना था, फिर था हमारा एम के। दोस्तों इसमें और इसमें, मतलब इसका पहला और इसका पहला, कितना ये बाई है, ये यू है, बाई से यू हुआ, बाई कितने पर आता है पच्चीस पर, यू कितने पर आता है, यू कितने पर आता है इक्कीस पर, कितना हुआ, कितना हुआ बताओ, प्लस हुआ माइनस हुआ, मुझको ये तो बता दो कम से कम, भाई ये तो बता दो प्लस हुआ माइनस हुआ क्या हुआ है। आप कहोगे सर ये तो कोई भी बता सकता है, बाई कितने पर आता है पच्चीस पर, यू आता है कितने पर इक्कीस पर, कितना हुआ माइनस के चार, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं कहूँगा यहाँ पे अगली सीरीज जो हमसे पूछी गई उसका पहला अक्षर जो होगा, हम पहले उसमें देख लेते हैं माइनस चार ही करके, माइनस चार करके देखते हैं। इक्कीस पे आता ना you, minus चार के नहीं कितना बचेगा, कितना बचेगा मुझे बता सकते हो क्या आप, बता सकते हो? आपको सर सत्रह बचेगा। मैं कहूँ सत्रह पे क्या आता है, आपको सर क्यू आता है, तो मैंने क्यू लिख दिया यहाँ पर, ठीक है, ये तो बिल्कुल ठीक है। मैंने देखा कौन सा ऑप्शन क्यू से शुरू हो रहा है, आपको सर ऑप्शन नंबर डी हमारा क्यू से शुरू हो रहा है दोस्तों, ठीक है। क्यू तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। डायरेक्ट भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आप यहाँ से चेक कर ले सकते हो। फिर क्यू से एम जो हुआ क्या इसमें माइनस चार हुआ है, तो आप कहोगे सर सत्रह आता है क्यू, फिर हो गया एम, मतलब माइनस के चार ही हुआ है। तो दोस्तों सभी में ये तरीका फॉलो कर रहा है, ठीक है दोस्तों, सभी में ये तरीका फॉलो कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं है किसी स्टूडेंट को भी। ओ निकालना था ना बाद वाला, तो आप इनको भी चेक करके ओ भी निकाल सकते थे, ठीक है, कितना प्लस कितना माइनस हो रहा है, कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए दोस्तों किसी भी स्टूडेंट को, ठीक है। अगर अब भी समझ में नहीं आया तो वीडियो को लास्ट तक देखना यार, सभी क्लियर कर दूंगा आपका, कुछ भी नहीं छोड़ूंगा, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, question number thirty three. Question number thirty three क्या कहता है, S S C M T S दो हज़ार चौदह में पूछा हुआ क्वेश्चन है। देखो इसको करते हैं हम, A C F H K M P R. बस अभी तो हम आपको ये तरी ये सोच लो, आपको मैं अभी ट्रेनिंग दे रहा हूँ, ठीक है। अभी मैं आपको क्या कर रहा हूँ, ट्रेनिंग दे रहा हूँ, आपको अभी बेसिक तरीके सिखा रहा हूँ जिससे हम क्वेश्चन को बनाने की कोशिश करनी सीख जाओ एग्जाम में। फिर मैं आपको जब प्रैक्टिस कराऊंगा ना इसकी Reasoning की, क्योंकि मैं Reasoning ही पढ़ाता हूँ ज़्यादातर इस चैनल पे, वैसे तो मैथ भी पढ़ाने की सोच रहा था बट अभी Reasoning ही पढ़ा रहा हूँ। मैथ भी आप देखोगे यार बिल्कुल इस तरीके से पढ़ाऊँगा ना, आप भी कहने लगोगे कि सर हमें कहीं से नहीं पढ़ना, हमें आपसे पढ़ना है। बट मेरा भी बहुत छोटा चैनल है, इसलिए दोस्तों दिक्कत आती है, व्यूज़ नहीं आते अभी, ठीक है। तो यहाँ आप क्या करेंगे, जब प्रैक्टिस कराऊंगा ना आपको तो आप देखते ही क्वेश्चन बनाओगे और मैं आपको वहाँ पर शॉर्ट ट्रिक ही बताऊंगा, क्योंकि ये तरीके तो मैं आपको पहले सिखा चुका हूँ, तो इसलिए ये तरीके बात को काम नहीं लाने मुझको, डायरेक्ट ही क्वेश्चन कराने हैं मुझको। और आपका मन करे तो डायरेक्ट करना, वरना सूत्र इन तरीकों से कर लेना दोस्तों, ठीक है। तो मैंने आपसे क्या कहा है, इसका पहला अक्षर, इसका पहला अक्षर, इसका पहला अक्षर, इसका पहला, इनमें संबंध देखना है। तो आपने कहा सर ए से एफ, ए से एफ हुआ मतलब क्या हुआ, ए से एफ, ए कितने पाता पहले पर, एफ कितने पाता सिक्स पर, प्लस के फाइव। दोस्तों प्लस फाइव ही हुआ ना आपका सर, बिल्कुल ठीक है। अब एफ से कितना हुआ के, मैं कहूँगा कितना हुआ ऐड, आपके सर एफ कितने पाता है सिक्स पर, के कितने पाता है ग्यारह पर, प्लस फाइव। के से कितना हुआ है पी, के कितने पाता है ग्यारह पर, पी आता है सोलह पर, प्लस फाइव। तो आप दोस्तों कौन नहीं बता सकता, आगे भी प्लस फाइव होगा पहला अक्षर जो आएगा। सोलह पाँच कितने होते हैं इक्कीस, इक्कीस पे क्या आता है यू। तो आंसर आप बता सकते हो, ये तो कह सकते हो ना आंसर ये होगा ना आंसर ये होगा, क्योंकि या तो आंसर ये होगा या आंसर ये होगा दोस्तों, ठीक है। तो यार आसानी से बता सकते हो अब तो, बता दोगे या नहीं, ये दूसरा भी निकलवाओगे मुझसे ही। चलो दूसरा अक्षर भी निकाल लेता हूँ। सी से एच हुआ, सी से एच, सी कितने पाता तीसरे पर, एच कितने पाता है आठवें पर, प्लस पाँच, ऊपर भी प्लस पाँच हो रहा है क्या, प्लस पाँच, प्लस पाँच, आर में प्लस पाँच करेंगे दोस्तों, आर में प्लस पाँच करेंगे कितना आ जाएगा, कितने पता आर अठारह पर अठारह पाँच तेईस, तेईस मतलब डब्लू। तो दोस्तों हमारा आंसर क्या हो जाएगा, हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों। हो सकता है और किसी तरीके से आप कर रहे हो, पर ये बेस्ट तरीका लगता है मुझको, ठीक है, क्योंकि आगे आप देखोगे वो आपका तरीका जो कर रहे हो वो फेल हो जाएगा, ठीक है। तो ये तरीका भी अच्छा है, पर ना जो तरीका आपका आता है वो फॉलो कर सकते हो। और आगे तो मैं आपको प्रैक्टिस कराने ही वाला हूँ बिना पेन उठाए, ठीक है दोस्तों। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्योंकि अभी मैं आपको बताकर कंफ्यूज करना नहीं चाहता दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चौंतीस पर देखेंगे, इसमें क्या दे रखा है दोस्तों, N D I Y D T Y O T J. दोस्तों आगे मुझे बताना है क्या आएगा, ठीक है। तो मैंने आपसे क्या कहा, ऐसा मिलते ही सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ देखना है पहले पहले अक्षर में क्या चेंज हुआ है। आपको सर पहले एन था, फिर कितना हुआ आई हुआ है, पहले एन था फिर क्या हुआ आई, मतलब कितना माइनस पाँच हुआ है। दोस्तों बताओ, बता सकते हो नहीं? आपको सर बता सकते हैं। फिर आगे बताओ आई कितने पर आता है, नौ पर, फिर कितना हुआ डी, माइनस के पाँच हुआ है, फिर कितना हुआ माइनस पाँच हुआ है दोस्तों, फिर कितना हुआ माइनस पाँच हुआ है। बता सकते हो, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही ना। फिर आगे माइनस पाँच करेंगे, टी कितना पाता है बीस पर, बीस में से माइनस पाँच करेंगे पंद्रह, पंद्रह पाता हमारा ओ। तो हमारा आंसर जो होगा वो ओ से शुरू होगा। आप कहोगे सर या तो आंसर ये होगा या आंसर ये होगा, यार बता सकते अभी नहीं बताओगे क्या, बता सकते हो ना दोस्तों। फिर आप इस पहले में देखोगे, दूसरे दूसरे अक्षर को देखोगे तो इनमें भी कितना ऐड ऐड हुआ है या घटा है इसमें, आपको सर इसमें भी माइनस हुआ है, माइनस पाँच, माइनस पाँच, माइनस पाँच, मतलब प्रत्येक में माइनस पाँच हो रहा है दोस्तों। तो जे में माइनस पाँच होगा क्योंकि जे कितने पर आता है, दस पर आता है, माइनस पाँच होगा, आएगा कितना पाँच, पाँच पे क्या आता है हमारा ई। तो दोस्तों हमारा आंसर क्या हो जाएगा, option number C, O E हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों क्लियर समझ में आ रहा है या नहीं ये मुझको बता सकते हैं। दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। दोस्तों अगर एक बार में समझ नहीं आता दोबारा वीडियो देख लिया करो, ठीक है। Question number thirty five, A Z B Y. दोस्तों इस साल का तो कोई क्वेश्चन ही नहीं मिलेगा शायद, और ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन ही पूछा है एस एस सी स्टेनो दो हज़ार तेरह में। दोस्तों मैं बता रहा हूँ यार, कोई भी कर सकता है इस क्वेश्चन को, और जिसे थोड़ी भी नॉलेज है, ठीक है। क्योंकि एक बात तो आप यहाँ से कह दोगे कि सर ये, ये दो दो अक्षर जो आ रहे हैं ये दोनों आपस में विपरीत हैं एक दूसरे के। ए जेड का विपरीत है, बी वाई का विपरीत है, सी एक्स का विपरीत है, और वो हमारा यहाँ जो आएगा, यहाँ जो आंसर आएगा वो भी दोनों अक्षर आपस में विपरीत होंगे। तो आप आंसर को देख के कर सकते हो, क्या ई डब्ल्यू आपस में विपरीत होते हैं? नहीं होते। ई यू आपस में विपरीत होते हैं? नहीं होते। जी एच आपस में विपरीत होते हैं? नहीं होते। डी डब्ल्यू आपस में विपरीत होते हैं? आपको सर डी का डब्ल्यू विपरीत होता है। आंसर नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। कर सकते थे ऐसे भी, विद इन सेकेंड कर सकते थे दोस्तों। ये तरीका आपको मैं बाद में बताऊंगा, बट आप यहाँ पर भी देखिए, आप जो तरीके से कर रहे हो उससे भी कर सकते थे।
क्योंकि आपने कहा यार सर यहाँ ए से बी हुआ प्लस वन, बी से सी हुआ प्लस वन, सी से कितना होगा प्लस वन डी, तो ये तो क्लियर है। शुरुआत जो होगी, जो आंसर होगा हमारा डी से शुरुआत होगी। आंसर लगा सकते हो यार ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। दोस्तों पचास क्वेश्चन होने तो मुझे मुश्किल लग रहे हैं क्योंकि गर्मी बहुत तेज़ लग रही है, ठीक है, पसीना बहुत आ रहा है दोस्तों। यहाँ देखेंगे, इसको जल्दी करने की कोशिश करेंगे। चलो कोशिश करता हूँ जितने ज़्यादा क्वेश्चन हो पाएंगे। C E G I K M O Q. दोस्तों आगे मुझे बताना है क्या आएगा आपको यार, एक ही तो काम करना है। पहले सीरीज देखी, फिर उसके बाद क्या करा, इसका पहला अक्षर, इसका पहला अक्षर, सी कितने पाता है दोस्तों, सी कितने पाता है। आगे ये तरीके ही फेल होंगे, फिर मैं आपको बताऊंगा अगर फेल हो जाता तो निकलना कैसे है, पर पहले ये सीख तो लीजिए यार, जब यही नहीं सीखोगे तो आप क्वेश्चन कैसे करोगे, ठीक है। यहाँ पर देखो सी से जी हुआ कितना हुआ, सी कितने पाता तीसरे पर, जी कितने पाता सातवें पर, कितना ऐड हुआ आपको सर प्लस चार, जी से कितना हुआ के हुआ प्लस चार, कितना प्लस चार, तो यार कितना होगा प्लस चार हो गया या नहीं आपका सर बिल्कुल ठीक है। वो कितने पंद्रह, पंद्रह में चार ऐड होगा उन्नीस, उन्नीस पर क्या था एस, तो हमारा आंसर हो जाएगा। कुछ भी नहीं करना, दूसरा तो जाएगा भी नहीं करना, जब आंसर में एक ही एस से शुरू हो रहा तो दोस्तों, ठीक है, क्या आंसर हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। बहुत आसान क्वेश्चन है, S S C C G L दो हज़ार तेरह में पूछो क्वेश्चन है। क्या दे रखा है, B C C D E D E E F G. इन क्वेश्चन में पेन उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, ठीक है, पर मैं आपको अभी बेसिक सिखा रहा हूँ, वरना जब आप देखोगे तो आप पेन भी नहीं उठाओगे और आसानी से लगा दोगे। अगर मैं अभी बताने लगा तो दोस्तों आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाओगे, ठीक है, कुछ भी हाथ नहीं लगेगा। तो सबसे पहले आपको एक दिवांग बताई सर, पहले दो अक्षर थे, फिर तीन अक्षर थे, फिर दो अक्षर थे, फिर तीन अक्षर थे, फिर दो अक्षर थे, फिर कितने आएंगे, ये तो क्लियर है। अब जो आंसर आएगा वो हमारा तीन अक्षर में आएगा, पर हमने देखा आंसर जो ए बी सी डी है वो सब में ही तीन अक्षर हैं दोस्तों, तब तो हमको चेक करना पड़ेगा, वरना अगर तीन में दो अक्षर दिए होते, एक में तीन अक्षर दिए होते तो हम डायरेक्ट आंसर भी लगा सकते थे, ठीक है। बट मैंने आपसे क्या कहा है, क्या कहा है मैंने आपसे, पहला अक्षर देखना है। बी से कितना हुआ सी, सी से कितना हुआ डी, डी से कितना हुआ ई, ई से कितना हुआ एफ, एफ से क्या होगा दोस्तों जी। शुरुआत किससे होगी, जी से, ये तो क्लियर है, शुरुआत किससे होगी, जी से। दोस्तों एक ही ऑप्शन में शुरुआत जी से हो रही है, ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। या पूरा चेक भी नहीं करना, और वो आपको डायरेक्ट दिख भी रहा है। जो भी अक्षर है, जैसे बी है तो उसके डायरेक्ट अगले वाला अक्षर है, जैसे सी है तो सी के डायरेक्ट अगले वाले दो अक्षर लिए हैं, अगर तीन अक्षर लेने थे तो। जैसे सी के बाद डी ई लगातार अक्षर लेने थे, तो जब हमारा जी आया है तो जी एच आई, क्योंकि तीन अक्षर लेने हैं मुझको दोस्तों, तीन अक्षर लेने हैं मुझको, तो जी एच आएगा या नहीं? आपको सर बिल्कुल ठीक है। और वैसे भी एक ही आंसर हमारा ऐसा है, एक ही ऑप्शन ऐसा है जिसमें शुरुआत जी से हो रही है दोस्तों। तो ये बातें सब कॉमन सेंस वाली होती हैं दोस्तों, आसानी से हम सोल्व कर लेते हैं। तो पहले आप पूरी बुक कर लो, उसके बाद मैं आपको यही क्लास लेकर आ करूँगा कि कैसे हम जल्दी क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। दोस्तों अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, क्योंकि हमें टाइमिंग बचाना होता है। आपने यहाँ पर देखा यार, अभी तो क्वेश्चन करा ही है ऐसा, अभी तो क्वेश्चन करा है दोस्तों ऐसा, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ क्वेश्चन को, मुझे ये बताना दोस्तों, ठीक है, यहाँ पर क्या आएगा यही तो बताना है मुझको। आप कहोगे सर एक बात तो हमें पिछली वाली तुम्हारी याद है कि सर ये दोनों आपस में विपरीत हैं, ए का विपरीत जेड होता है, सी का विपरीत एक्स होता है, एफ का विपरीत यू होता है। तो यहाँ पर जो अक्षर आएगा, यहाँ पर हम जो हमसे पूछा गया है वो भी दोनों आपस में विपरीत होंगे। पर इसने आपके चालाकी कर दी, इसने क्या कर दिया, इसने क्या करा, इनने तीन ऑप्शन ऐसे रख दिए जो आपस में विपरीत हैं, क्योंकि जे का विपरीत क्यू होता है, के का विपरीत पी होता है, आई का विपरीत आर. पर ये ऑप्शन आप देखते ही काट सकते थे, ठीक है, क्योंकि बी और ई आपस में विपरीत होते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आप क्या करेंगे हम, आप क्या करेंगे हम, तो बहुत आसान है यार, कुछ भी नहीं है। आप क्या करने वाले हैं हम दोस्तों, अब हम वही तरीका अपनाएंगे अपन। क्या तरीका, यहाँ से देखेंगे, ए से कितना, सी कितना ऐड हुआ, आप कहोगे सर दो ऐड हुआ, फिर कितना ऐड हुआ, सी से कितना हुआ एफ, तो कितना ऐड हुआ, तीन ऐड हुआ। अब कितना ऐड होगा दोस्तों, पहले दो ऐड हुआ फिर तीन ऐड हुआ, अब कितना ऐड होगा, चार ऐड होगा। तो कितना हो जाएगा, एफ छः पे आता है, छः में चार जे, तो जे का विपरीत क्या होता है, क्यू, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा, जे क्यू दोस्तों। ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत किसी स्टूडेंट को नहीं थी, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। दोस्तों यूपी पुलिस एसआई, देखो एसआई का क्वेश्चन है और तुम कितनी आसानी से इस क्वेश्चन को सोल्व कर दोगे। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं बहुत ज़्यादा। आप देखो कोई भी एग्जाम देना है, ऐसा एक दो क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। यूपी पुलिस का देना, कोई सा भी एग्जाम देना है, एसएससी जीडी कोई सा भी दोगे तो आप देखोगे एक क्वेश्चन आपको रखा मिलेगा। दोस्तों अब इसको कैसे सोल्व करेंगे, ठीक है, पहले मैं आपको लिख कर ही बता देता हूँ। डी ई एफ J K L G H I. तो दोस्तों यहाँ हमें बताना है। दोस्तों यार आपसे बोल तो दिया यार, सबसे पहला तरीका आपको फॉलो करना है। आपने यहाँ से देखा सिर्फ डी से कितना हुआ जे। ये डायरेक्ट वाले क्वेश्चन होते हैं यार, डायरेक्ट नहीं बता रहा मैं आपको क्योंकि आप कंफ्यूज हो जाओगे। पहले आप यही तरीका सीख लो, डायरेक्ट भी मैं बता दूँगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप खुद ही कर लोगे यार डायरेक्ट। एक बार तरीका सीख जाओगे खुद भी डायरेक्ट कर लोगे, बस खुद ही करना सीख जाओगे, एक बार प्रैक्टिस तो करना। डी कितने पाता है चार पर, जे कितने पाता है दस पर, कितना ऐड हुआ सिक्स, फिर कितना आप कहोगे सर यहाँ तो गड़बड़ हो गई, यहाँ तो गड़बड़ होगी क्योंकि जे से जी हुआ सर, यहाँ तो कोई कॉम्बिनेशन ना बन रहा क्योंकि जे आता है कितने पर दस पर, जी आता है आपको सर माइनस तीन, ठीक है। पहले छः ऐड हुआ फिर माइनस तीन उसमें से घटा, फिर कितना आप कहोगे सर फिर छः ऐड कर दो, क्योंकि इस तरीके से सीरीज बन सकती है ना, प्लस छः फिर माइनस तीन फिर प्लस छः, इस तरीके से बन सकती है ना। आपको इसे बनाओ, जब मैं जी में छः ऐड करूँगा, जी सात पर आता है, ठीक है, छः ऐड करूँगा, सात और छः कितना हो जाएगा तेरह, तेरह पे क्या आता है हमारा एम। तो हमारे ये तो क्लियर है, जो सीरीज शुरू होगी वो एम से शुरू होगी, एम एन ओ दोस्तों, ठीक है, एम एन ओ। ये तो आपको बताना नहीं था, उस पहला अक्षर हमें क्लियर करना था दोस्तों। इसका आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। पहला अक्षर ही तो क्लियर करना था क्योंकि आगे के दोनों अक्षर तो लगातार हैं ही। जैसे पहला अक्षर हमने क्लियर कर लिया तो डी के बाद दो अक्षर आने हैं जो उसके बाद आते हैं ई एफ, ठीक है। जैसे पहला अक्षर जे है तो बाद के दो अक्षर आपको लगातार लगा देने हैं के एल। पहला अक्षर जी था जी एच आई, फिर पहला अक्षर एम था, एम के बाद दो अक्षर लगाने थे एन ओ दोस्तों, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत नहीं थी ना किसी स्टूडेंट को भी दोस्तों, कहीं दिक्कत तो नहीं हो रही ना, बता देना हो दिक्कत हो रही हो तो दोस्तों, ठीक है। इसको डबल सीरीज बना के भी आप कर सकते थे, आपको यार तरीके आने चाहिए सभी। मैं चाहता हूँ जो स्टूडेंट मुझसे पढ़े उसको एग्जाम में Reasoning में तो कहीं दिक्कत आए नहीं, ठीक है। आप अगर ज़्यादा प्रैक्टिस कर लोगे तो आप यहाँ से भी कर सकते हो, यहाँ से संबंध यहाँ का, क्योंकि डी के ज़्यादा नज़दीक जी कितना, डी कितने पे चार पे, जी कितने पर सात पे, कितना प्लस तीन ऐड हुआ है, ठीक है। अगर दूसरी सीरीज पूछता तब भी हम बता सकते थे, ठीक है, पर हमसे एक ही बूझी ओनली यहाँ पर क्या आएगा दोस्तों। हमने यहाँ पे देखा, फिर यहाँ पे प्लस तीन हुआ है, यहाँ पर भी हम प्लस तीन करेंगे, ठीक है। दूसरी सीरीज में जे था, जे में प्लस तीन करा मैंने, कितना जे दस पे, दस और तीन तेरह, मतलब एम। फिर तो बाद में आपको पता ही है दो अक्षर और आने एन ओ दोस्तों, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर होना है दोस्तों। कोई दिक्कत तो नहीं हुई ना किसी स्टूडेंट को भी दोस्तों, बहुत आसान क्वेश्चन है यार ये, डर और मत बिल्कुल भी, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी।
तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर चालीस, बस इतना ही दोस्तों, काफ़ी टाइम हो गया है, ठीक है। दोस्तों पसीना भी काफ़ी आ रहा है, इस रूम में पंखा वंखा नहीं है, पंखा चलाता चलाता लगवा भी लेता हूँ दोस्तों तो बहुत ज़्यादा आवाज़ आएगी जिससे आपको दिक्कत हो जाएगी। मैं नहीं चाहता आप डिस्टर्ब हो दोस्तों, ठीक है। गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है इस रूम में, जाड़ों में आपको एक एक दिन में दो दो वीडियो मिलेंगी, ठीक है, ठंडा जाएगी तो। दोस्तों अभी मैं कोशिश करूँगा रेगुलर वीडियो आपको दे पाऊँ, पर यार आप मेरा ध्यान रखा करो, थोड़ा वीडियो को लाइक वाइक कर दिया करो, ठीक है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, इसका आंसर क्या आएगा दोस्तों, क्योंकि काफ़ी चीज़ें मैं आपको सिखा चुका हूँ, इतना तो आप कर ही सकते हो दोस्तों। एक तो इसका आंसर कमेंट बॉक्स में हर स्टूडेंट को बताना है दोस्तों क्या आएगा, ठीक है। मैं आपके कमेंट का इंतजार करूँगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।